हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। आज के वीडियो में बात करेंगे Amstrad ACs के बारे में। दोस्तों Amstrad ACs का नाम तो आपने ज़रूर सुना होगा, नहीं सुना कोई बात नहीं, Doctor AC आपने ज़रूर सुना होगा। Doctor AC के नाम से इन्होंने बहुत प्रमोशन की है। पिछले दो तीन साल पहले ही इन्होंने अपने एसीज बाजार में उतारे थे और Doctor AC करके इन्होंने बहुत प्रमोशन करी है। तो I hope अब आपको समझ आ गया होगा कि हम किस ब्रांड की बात कर रहे हैं। दोस्तों Amstrad ACs में एसी की काफ़ी रेंज अवेलेबल है, काफ़ी तरह के मॉडल्स आपको मिल जाएंगे, किसी भी तरह की कैपेसिटी आपको चाहिए वो मिल जाएगी, स्प्लिट एसी मिल जाएंगे, window ACs मिल जाएंगे, तो सभी तरह के आपकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएंगी। लेकिन क्या हमें एम्स्ट्रैड का एसी लेना चाहिए? क्या ये हमारे लिए वैल्यू टू मनी है? क्या इस ब्रांड की सर्विस अच्छी है? या फिर क्या technology यूज़ करते हैं ये, क्या फीचर यूज़ करते हैं, प्रोवाइड करते हैं, या फिर इनके प्रॉज क्या हैं और कॉन्स क्या हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो के अंदर पता लग जाएंगी। तो जुड़े रहिए वीडियो के साथ और चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर बहुत ही यूजफुल वीडियोस आते रहते हैं जो आपकी नॉलेज बढ़ाते रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। दोस्तों एम्स्ट्रैड की बात हो या फिर किसी और ब्रांड की, सबसे पहले हम कंप्रेसर की ही बात करते हैं। कंप्रेसर एम्स्ट्रैड वाले अपने एयर कंडीशनर्स में तीन तरह के यूज़ करते हैं। पहला fix speed single rotary compressor, जो ये अपने window ACs में यूज़ करते हैं और स्प्लिट एसीज में भी यूज़ करते हैं। इनके स्प्लिट में भी आपको नॉन इन्वर्टर एसी मिल जाएगा और विंडो तो सारे नॉन इन्वर्टर ही मिलेंगे आपको। दूसरा सिंगल रोटरी इन्वर्टर कंप्रेसर, जो कि स्प्लिट एसी में ही मिलेगा आपको अगर आपको इन्वर्टर एसी लेना है। और तीसरा ड्यूल रोटरी इन्वर्टर कंप्रेसर, वो भी स्प्लिट एसी में ही मिलेगा। ड्यूल रोटरी का मतलब आप सब जानते हो, दो रोटर होते हैं, जैसे एलजी या वोल्टास वगैरह, बाकी सारी कंपनीज में भी आपको मिल जाते हैं, तो उसकी एफिशिएंसी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो ये तीन तरह के कंप्रेसर यूज़ करते हैं जो जनरली 52 डिग्री एम्बिएंट तक परफेक्टली काम करते रहते हैं, लेकिन इनका एक मॉडल ऐसा भी है जो 60 डिग्री एम्बिएंट तक भी परफेक्टली काम करता है। तो ये मॉडल नंबर वगैरह सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, प्राइस भी वहां पर मिल जाएंगे, आप जाकर आराम से चेक कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए ताकि आपको पता लग जाए कि आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है या नहीं जाना है। चलिए बहरहाल कंप्रेसर की बात हो गई, अब बात करते हैं कॉइल्स की, क्योंकि कॉइल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट होती हैं किसी भी एसी में। तो यहाँ पर एम्स्ट्रैड की तरफ से 100% कॉपर का यूज़ किया गया है कॉइल्स को बनाने में, और इनकी जो फिन्स है वो गोल्डन कोटेड है, यानी कि गोल्डन कलर की आपको फिन्स मिलेंगी कुछ मॉडल में, सभी में नहीं मिलेंगी। तो यहाँ पर मुझे ये छोटा सा कौन लगा कि यार सभी में दे देते, चलो कोई बात नहीं, कुछ में दे रहे हैं तो जिसमें दे रहे हैं उन मॉडल्स के आप समझ सकते हो आउटडोर में भी देंगे और इंडोर में भी देंगे, तो कोरोजन वगैरह से थोड़ा सा बचा रहेगा वो। नेक्स्ट बात करते हैं आईशियर रेटिंग के ऊपर। दोस्तों आईशियर से हमें पता लगता है कि कौन सा एसी कितना एनर्जी एफिशिएंट है। तो यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली एम्स्ट्रैड की तरफ से सारे एसी 3 स्टार रेटिंग के आते हैं, बस एक ही मॉडल ऐसा है जो 5 स्टार रेटिंग का आता है। और इनका जो रोल मॉडल है Doctor AC, वो भी सिर्फ 3 स्टार रेटिंग में ही आता है, वो भी 5 स्टार एसी नहीं है। तो दोस्तों सिर्फ एक मॉडल है 5 स्टार रेटिंग का और उसकी आइशर रेटिंग भी बड़ी कमाल की है, 4.61, बहुत ही बिलो रेटिंग है ये। आप सब जानते हैं कि 5 प्लस रेटिंग का अब जमाना आ चुका है। वोल्टास ने भी 5.4 रेटिंग प्रोवाइड की है एक मॉडल के अंदर, डाइकिन है और भी बहुत सारे ब्रांड है, तोशिबा है और इवन की मित्सुबिशी 5.7 प्रोवाइड करता है। तो ऐसे में अब तो यार आइशर मतलब हाईएस्ट की तरफ जा रही हैं और एम्स्ट्रैड वाले सिर्फ 4.61 दे रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इनका 5 स्टार एसी भी इतना कोई खासा काम नहीं कर पाएगा एनर्जी सेविंग में, एनर्जी एफिशिएंट नहीं होगा। अब बात करें कूलिंग की, तो कूलिंग कैपेसिटी की भी अब बात हो जानी चाहिए। तो इनके जो मॉडल हैं डे टन की अगर मैं बात करूं तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट कूलिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिलेंगी। 5150 है किसी की, किसी की 5350 है, किसी की 6400 है। तो अलग अलग कूलिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिलती है अलग अलग मॉडल के अंदर। और ज़्यादातर इनके जो मॉडल है वो 3 स्टार रेटिंग के हैं, तो इसीलिए वो एसी डेढ़ टन की बात कर रहा हूँ मैं दोबारा से, तो ज़्यादातर इनके डेढ़ टन के जो एसी हैं वो लगभग 8-9 एम्पेयर के ऊपर चलते हैं। तो आप समझ सकते हो कि वो काफ़ी ज़्यादा बिजली खाते होंगे। लेकिन इनका जो 5 स्टार रेटिंग का एसी है उसकी कूलिंग कैपेसिटी 6400 तक जा सकती है, 6400 वॉट्स तक जा सकती है और वो मैक्सिमम एम्पेयर लेता है 6.5, बट स्टिल उसकी आइशर बहुत कम है, तो एनर्जी एफिशिएंसी इतनी भी ज़्यादा वो नहीं प्रोवाइड करवा पाएगा जैसे कि मैं मानता हूं। अब बात करते हैं इनके एयर फिल्ट्रेशन के बारे में। दोस्तों एयर फिल्ट्रेशन की अगर बात की जाए तो लगभग सभी मॉडल्स में आपको डस्ट फिल्टर मिलेगा, लेकिन जो इनका Doctor AC वाला मॉडल है उसके अंदर आपको कुछ एडवांस एयर फिल्ट्रेशन सिस्टम मिलते हैं। या आप ये कह सकते हैं कि अगर आपके पास इनका Doctor AC है तो आपका रूम काफ़ी हद तक मतलब क्लीन कर देगा उस एयर को। तो उसमें कौन कौन से फिल्टर यूज़ किए गए हैं जान लेते हैं। सबसे पहले तो डस्ट फिल्टर आपको मिलना ही है, एंटी बैक्टीरियल फिल्टर वहाँ पर मिल जाता है, कोई बैक्टीरियाज वगैरह हैं रूम में के तो वो इनएक्टिव हो जाते हैं। और उसके बाद PM two point five filter लगा दिया गया है, माइक्रो पार्टिकल्स भी अगर है एयर में तो वो भी फिल्टर कर लिए जाएंगे। बस फिल्ट्रेशन बस इतना ही है। उसके बाद है इसमें anti mosquito properties. तो एक फिल्टर के अंदर इन्होंने मॉस्किटो रेपेलेंट लगा दिया है। उससे क्या होता है कि एयर जब आती है इंडोर से तो वो रेपेलेंट मिल के आती है, तो अगर कमरे के अंदर कोई मॉस्किटोज वगैरह होते हैं तो वो जैसे हम ऑल आउट वगैरह लगाते हैं तो वो इनएक्टिव हो जाते हैं, लेकिन वो इनएक्टिव उसी समय तक हो पाएंगे जब तक एसी चल रहा होगा। अगर एसी आप बंद कर दोगे तो वो भी बंद हो जाएगा।
और दूसरी बात यह है कि इन्होंने कहीं मेंशन ये नहीं किया है कि वो रेपिलेंट जो है वो बार बार आपको उसमें कुछ टॉपअप करना है या वो कितने दिन चलेगा। तो आप ये समझ के चलो कि वो कोई बहुत लॉन्ग लास्टिंग काम नहीं है, थोड़े दिन काम करेगा, उसके बाद मुझे लगता है कि वो काम शायद ना कर पाए। बाकी अगर आपके पास एम्स्ट्रैड का एसी है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये जो anti mosquito properties है या ये जो फंक्शन है या फीचर है ये कितना कामयाबी से काम करता है। बस Doctor AC में बस इतना ही है और कुछ नहीं है, बस फिल्ट्रेशन एक्स्ट्रा कर दिया गया है और एक्स्ट्रा भी कोई मतलब खास नहीं कर दिया, पी एम 2.5 लगा दिया, एंटीबैक्टीरियल लगा दिया, that's all. बाकी मैंने आपको I F B के एसी बताए थे लास्ट ईयर, इस साल भी मैं बताऊंगा आपको, या और भी पैनासोनिक वगैरह बताया था, उसमें तो आपको मतलब सेवन सेवन स्टेज तक का एयर फिल्ट्रेशन सिस्टम मिलता है, तो उसके मुकाबले में तो यार ये कहीं भी नहीं टिकता है। बट स्टिल चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं क्या क्या मिल रहा है इसके अंदर। स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशंस आपको इन्वर्टर एसीज में मिलेंगे। 130 से लेके 270 वोल्ट तक का वोल्टेज रेंज देखने को मिलेगा। अगर आपके यहाँ पर वोल्टेज फ्लक्चुएशन नहीं होता है ज़्यादा तो आपको स्टेबलाइजर लगाने की ज़रूरत नहीं है इन्वर्टर एसी में। बट स्टिल मैं रिकमेंड करूँगा, Amstrad ac है, सर्विस इतनी अच्छी नहीं मिलने वाली है, तो यार स्टेबलाइजर ज़रूर लगाइए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर जाकर आप ले सकते हैं, चेक कर सकते हैं। बात करें सेल्फ क्लीनिंग की, कुछ एक दो मॉडल ऐसे हैं जो सेल्फ क्लीनिंग फीचर को सपोर्ट करते हैं, तो जो इंडोर की कॉइल होती है वो ऑटोमेटिकली क्लीन हो जाती है। कुछ एक दो मॉडल हैं, सब में ऐसा नहीं होता है। वाईफाई का फीचर आपको मिल जाएगा कुछ मॉडल्स के अंदर, आप मतलब इसको फ़ोन से ऑपरेट कर सकते हो। वो सब चीज़ें आपको जैसे एलजी में या पैनासोनिक वगैरह सब में मिलती हैं, इसमें भी आपको सेम ही मिल जाएगा। रेफ्रिजरेंट आर बत्तीस यूज़ करते हैं अपने एसीज के अंदर। आर बत्तीस अपने आप में एफिशिएंट गैस है और नेचर फ्रेंडली गैस है, तो आर बत्तीस का होना एक एडवांटेज हो जाती है किसी भी एसी के अंदर। और दोस्तों इनके एसीज के अंदर ना एक प्रॉब्लम है जो यूज़र्स की तरफ से मतलब मुझे कई बार मैसेज आए हैं या फिर रिव्यूज़ कई बार मैं देख लेता हूं तो उसमें पता लगी है कि इनके जो इंडोर हैं या एसीज़ की जो नॉइस लेवल है वो बहुत ज़्यादा है as compare to other brands. तो यानी कि अगर आप एम्स्ट्रैड का एसी ले रहे हो तो ये मान के चलिएगा कि नॉइस लेवल्स थोड़े से हाई आपको मिलेंगे। तो ये सारी चीज़ें तो थी features और technology के ऊपर। अब बात करते हैं इनकी वारंटी के ऊपर, क्योंकि वारंटी भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है किसी भी प्रोडक्ट को अगर हम खरीद रहे हैं तो। तो जो इनके नॉन इन्वर्टर एसी हैं, यानी कि बेशक वो विंडो एसी हैं चाहे स्प्लिट एसी हैं, तो सबसे पहले अगर मैं विंडो की बात करूं तो विंडो एसीज में आपको मिलेगी एक साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी और पाँच साल की कंप्रेसर के ऊपर वारंटी। और उसके बाद दोस्तों जो इनके स्प्लिट एसी हैं नॉन इन्वर्टर, उसमें आपको ये देते हैं एक साल की प्रोडक्ट वारंटी यानी कि कॉम्प्रिहेंसिव, और पाँच साल की नहीं, यहाँ पर ये छः साल की वारंटी देते हैं कंप्रेसर के ऊपर। जी हाँ, स्प्लिट एसी अगर आप ले रहे हैं इनका नॉन इन्वर्टर तो ये आपको छः साल की वारंटी देते हैं उसके कंप्रेसर के ऊपर। अब बात करते हैं इनके इन्वर्टर एसीज के ऊपर। अब इन्वर्टर एसी जो आप ले रहे हैं वो बेशक इन्वर्टर हो या non inverter sorry dual inverter हो, उसके ऊपर आपको ये देते हैं एक साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी प्लस फोर इयर्स की उनके कंपोनेंट्स के ऊपर वारंटी देते हैं। तो इसको आप एक तरह से वही समझ लीजिए कि पीसीबी वगैरह सब कुछ जितने भी कंपोनेंट्स लगे हैं वो पाँच साल के लिए सिक्योर हो गए हैं। तो इसको आप मान सकते हैं कि कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी है, बट ये कंपोनेंट्स के ऊपर रहेगी। और जो बाकी 10 साल की वारंटी ये देते हैं अपने इन्वर्टर कंप्रेसर्स के ऊपर, बेशक वो सिंगल रोटरी हो या फिर ड्यूल रोटरी हो। तो ये है इनके जो वारंटी टर्म्स। और अब बात करें इनके प्राइस की, दोस्तों प्राइस जो है डेढ़ टन की अगर बात की जाए तो प्राइस रेंज इनकी वही है, चौंतीस हज़ार से सैंतीस हज़ार के बीच में आपको एसी मिलेगा। और किसी भी ब्रांड का अगर आप लोगे, बेशक आप आईएफबी का ले लो, कैरियर का ले लो, इवन की एलजी का भी ले लो, तो आपको इस रेंज में उनके भी एसी मिल ही जाएंगे। लेकिन हम इतने पैसे खर्च रहे हैं और वो एम्स्ट्राड का एसी ले रहे हैं और आइशर वैल्यू उसकी इतनी कम है और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई हैं, तो आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अब बात करें इसकी सर्विस की, तो सर्विस के मामले में यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं ज़्यादा ही कमी है, क्योंकि सर्विस स्टेशन जो है वो बहुत ही कम है इंडिया के अंदर, क्योंकि इतनी ज़्यादा सेल नहीं हुई है तो इतना बड़ा सर्विस नेटवर्क भी नहीं बना सकते हैं अपना। तो इसीलिए अगर आपके यहाँ पर कहीं आसपास आपको दिखता है कि एमस्ट्राड का सर्विस सेंटर है तो तो आप एमस्ट्राड का एसी ले लीजिए, अदरवाइज बिल्कुल भी मत लीजिए, क्योंकि आपको फिर प्रॉब्लम होगी। अच्छा, इनके जो सर्विस स्टेशन हैं भी तो वो थर्ड पार्टी हैं, कोई मतलब ऑफिशियल नहीं है कि कंपनी का नहीं है, थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट दे रखे हैं, तो वो अब कैसा काम करेंगे ये भी आप समझ ही सकते हैं। उसके बाद दोस्तों एक और बात है, जब आप एसी खरीदते हैं तो इंस्टॉलेशन तो आपकी हो जाएगी कैसे भी करके, मतलब एक दो दिन के अंदर वो तो टांग देंगे ये एसी को, लेकिन मेन बात होती है आफ्टर सेल सर्विस। तो हमेशा अगर सर्विस की कभी बात हो या आप कभी सर्विस के बारे में सोचते हैं तो उसको आफ्टर सेल सर्विस के मतलब नज़रिए से आप सोचा कीजिए। इंस्टॉलेशन तो ये करवा देते हैं, कोई भी ब्रांड बहुत जल्दी कराते हैं, सेम डे इंस्टॉलेशन भी करा देते हैं, लेकिन दोस्तों आफ्टर सेल सर्विस जब उसमें प्रॉब्लम आएगी, आपको सर्विस करानी है, तब देखना देखना होता है कि तब वो कितना अच्छा रिस्पॉन्स करती है कंपनी। तो ऐसे में नेगेटिव फीडबैक्स हैं एमस्ट्रैड के बारे में। तो ये सारी चीज़ें आपको मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि अगर आप भी प्लानिंग कर रहे हो amstrad ac के बारे में तो ये चीज़ें आपको पहले से पता होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि बाद में आपको पता लगे और आपका फिर कोई नुकसान हो जाए, आपको ऐसा लगे यार ये तो हम ठगे गए, हमने इतने पैसे भी खर्च किए और हमें सर्विस अच्छी नहीं मिल रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपके पास amstrad ac है तो उसके क्या रिव्यूज़ हैं, क्या फीडबैक है आपका, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। मैं मिलूंगा आपको किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you दोस्तों।